अगर आप दूसरों की तरह लॉकडाउन में कोई नई हॉबी नहीं बना पाए हैं तो एक हॉबी है जिस पर सोचा जा सकता है। वॉलरस की गिनती करना चाहेंगे। एक सैटेलाइट ने ये तस्वीरें ली हैं और फिर इसमें वॉलरस ढूंढे गए, पर यह इतना आसान भी नहीं है जितना आप समझ रहे हैं। देखिए बीबीसी संवाददाता रेबेका मोरेल की ये रिपोर्ट।
थोड़े गुस्सैल और आकार में बड़े वॉलरस आराम से दिख जाते हैं, पर आर्कटिक में वो ऐसी जगह पहुँच जाते हैं जहाँ से उनकी गिनती करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। पर अब इन सैटेलाइट तस्वीरों की मदद से अटलांटिक और लैपटेव सी वालरस का पता लगाने का प्लान बनाया जा रहा है। वैज्ञानिकों का मानना है कि जलवायु परिवर्तन की वजह से ये जानवर खतरे में हैं।
The sea ice on which
जिस समुद्री बर्फ में ये वॉलरस रहते हैं वो अब तेजी से पिघल रही है। इसकी वजह से इन जानवरों में बदलाव आ रहा है और अब ये जमीन पर आने लगे हैं। इनके शरीर पर भी असर पड़ रहा है। अभी हमें ये नहीं पता कि इससे इनकी तादाद पर क्या असर पड़ेगा, लेकिन उम्मीद है कि इस प्रोजेक्ट से हमें कुछ अहम जानकारी मिलेगी।
information.
हम पिछले 60 सालों से अंतरिक्ष से धरती की तस्वीरें खींचते आए हैं, पर इनमें कई बदलाव आ चुके हैं। 80 के दशक में सैटेलाइट 30 मीटर के आकार तक की चीजें देख लेता था, फिर कुछ ही सालों में ये दायरा घटकर 10 मीटर हो गया और अब आधुनिक तकनीक की मदद से 30 सेंटीमीटर के आकार की चीजें भी हम साफ देख सकते हैं।
Of the natural world.
लेकिन इतना करीब होने के बावजूद वॉलरस की गिनती करना काफी मुश्किल है। इसके लिए इन बच्चों से मदद मांगी जा रही है, जिनका पहला काम होता है पच्चीस हजार वर्ग किलोमीटर की इन तस्वीरों में वॉलरस का पता लगाना।
Quite hard because there's like rusty barrels and rocks that look really similar. It's kind of a challenge as well because they're all hidden and you have to try and search for them.
लेकिन इन प्रोजेक्ट्स के लिए कहीं ज्यादा लोगों की जरूरत पड़ेगी।
We've loaded up more than 600
हमने अपने वालरस फ्रॉम स्पेस प्लेटफॉर्म पर 6000 से ज्यादा तस्वीरें अपलोड की हैं, जिन्हें आप डब्ल्यूडब्ल्यूएफ की ब्रिटेन की वेबसाइट पर देख सकते हैं। हम करीब पाँच लाख लोगों से वालरस को ढूँढने और उनकी गिनती करने के लिए मदद मांग रहे हैं।
then count walrus on the platform.
लेकिन इन वॉलरस का भविष्य अधर में है, क्योंकि जलवायु परिवर्तन की वजह से हो रहे बदलाव इनके प्राकृतिक आवास धीरे-धीरे खत्म कर रहे हैं। लेकिन अब सैटेलाइट टेक्नोलॉजी और लोगों की मदद से हम इन वालरस की संख्या का पता लगा सकते हैं।